नमस्कार बिचों, कैसे हैं आप सब, ठीक हैं, आराम कर रहे हैं अपने अपनी घरों में, तो चलिए कुछ काम करते हैं, सबसे पहले आप मुझे ये बताईए कि कल आपने हिंदी में क्या सीथा था, बताईए, बताईए, हाँ, बिल्कुल सही, कल आपने हिंदी में बालमाद पिल्कुल सही, तो अब मुझे ये बताईए कि अस्वर से कौन कौन से नए शब्द बनते हैं, चलिए बताईए, बिल्कुल सही, अनार, अनानास, अम्रूत, अध्रक, अजगर, बहुत अच्छे, इसका मतलब आप सब ने अपना ग्रह कारे बहुत अच्छे से किया है, चल करते हैं, मुझे ये बताईए, गर्मियों में एक फल आता है, मम्मी उसका हमाले शेख भी बनाती है, मिठा मिठा भी होता है, और उसका रंग पीला होता है, तो बताईए, बताईए, हाँ, बिल्कुल सही, क्या है उस फल का नाम, आम, क्या है, आम, सबसे उपर बताईए, क कैसा रंग होता है आसमान का? नीला ममी मटर की सबजी में पनीर के साथ सथ तो और क्या डाल सकती है? बताओ, बताओ आलू क्या डालती है? आलू, बहुत अच्छे एक चीज और आती है गर्मियों में ठंडी ठंडी और मीठी मीठी क्या नाम है उसका? आइस्क्रीम क्या नाम है उसका? आइस्क्रीम बहुत अच्छे आप सबको आइस्क्रीम अच्छी रगती है? मुझे भी बहुत अच्छी रगती है तो चलिए, अब मुझे ये बताओ इन सब शब्दों में हमें क्या बार-बार सुनाई दे रहा है आ, आकाश, आसमान भी कह सकते हैं आप आईस्क्रीम, आलू इन सब में आपको क्या बार-बार सुनाई दे रहा है बिल्कुल सही आ, क्या सुनाई दे रहा है आ, तो चलिए आज हम आस्वर कथा सीखेंगे क्या सीखेंगे आस्वर कथा और आस्वर से बनने वाले शब्द हम सीखेंगे आपकी आस्वर कथा बार मांधरी कुस्तत में पेज नमबर आठ पर दी गई है और आस्वर से बनने वाले शब्द पेज नमबर दस पर दिये गई है अगर आपके पास कुछ तक नहीं है, तो कोई बात नहीं, आप बारगार इस वीडियो को देखेंगे, तो आपको आज से बनने वाले शब्द भी याद हो जाएंगे, ठीक है, तो चलो हम अपनी कथा शुरू करते हैं, एक दिन की बात है, आकाश में बादल चाय हुए थे, आ आसाराम एक जगह पर बैठ कर आलू और आडू बेच रहा था, आडू जाते हैं थोड़ा मीठा, थोड़ा खटा, गुटली लिए, उसको क्या कहते हैं? आडू, आसाराम क्या बेच रहा था? आलू और आडू बेच रहा था, उसी समय वहाँ पर आशु आ गया, और आशु क्या खा रहा था? आइस्क्रीम खा रहा था, आइस्क्रीम खाते हुए आशु वहाँ पर आ गया, फिर आसाराम ने देखा कि आनंद अपने पीछे कुछ चिपा कर खड़ा है, और वो जो चिपा कर खड़ा था, आपको पते हैं, वो क्या चिपा कर खड़ा था? वो आम आशु को इशारा करने लगा कि आशु देखो देखो वहाँ पर आग जल रही है और आशु हाथ में आईस्क्रीम लिए आपको देखने लगा इतनी रेर में आशु की आशु की आईस्क्रीम खानी शुरू कर दिया यहा है देखकर आशु भी रोने लगा आशु क्या करने लगा आशु भी रोने लगा और उसकी आँखों से क्या आने लगे आस्याशु आने लगे दो हैए ऐसे चूरी करके भी चीज़ खाना आशी बात है बिल्कुल अच्छी बात है हमें कभी भी चोगी नहीं करनी चाहिए तो चलिए अब हम आप से इस कथास से लेकर कुछ बाते पूछेंगे आप तयार हैं बताने को तो चलिए जदी से बताईए आसमान में क्या चाहे हुए थे? पादल, बिल्कुल सही आसाराम क्या वेच रहा था? आलू और आडू, बहुत अच्छे अच्छा आशो क्या खा रहा था? आइसे, बिल्कुल सही आनंद क्या चुपा कर खड़ा था? आँ, बिल्कुल सही आपको ये कहानी बिल्कुल सही समझ में आ गई बहुत अच्छी बात है अब आपने कल आज से बनने वाले सभी शब्दों को याद करना है तो चलिए हम आज से बनने वाले सब शब्दों को एक बार देख लें आलू, आज, आस्मान, आम, आइस्क्रीम ठीक है? क्या आप सबको ये सब शब्द समझ में आ गए? तो चलिए, अब आप इन सब शब्दों को याद कीजिए हम आप से कल लेंगे नमस्कार